Welcome to lecture of design and analysis of algorithm. आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि how to analyze algorithm, कि हम किसी भी एल्गोरिदम का एनालिसिस किस तरह से कर सकते हैं। तो एल्गोरिदम की डेफिनेशन तो हमें क्लियर है, आ, लेकिन रिमाइंडर के तौर पे हम एक दफ़ा इस डेफिनेशन को दोबारा देख लेते हैं कि एल्गोरिदम बेसिकली हमने डिफाइन कैसे किया था अपने पहले वाले लेक्चर में कि एल्गोरिदम होता क्या है। Algorithm is finite set of instruction to solve the problem, यानी ऐसी प्रॉब्लम जिसके हमारे पास सॉल्व करने के लिए जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो फाइनाइट इंस्ट्रक्शंस हों, यानी इनफाइनाइट ना हो, यानी उसका कोई ना कोई एंडिंग पॉइंट हो, वो कहीं ना कहीं जाके ख़त्म हो रहा हो और हमारे पास कोई ना कोई आउटपुट आ रही हो, तो इसे हम एल्गोरिदम कहते हैं जिसमें फाइनाइट सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होती हैं। अब एनालिसिस से क्या मुराद है हमारा? एनालिसिस एक ऐसा प्रोसेस है जो कि दो या दो से ज़्यादा एल्गोरिदम को कंपेयर करता है। अब जाहिर बात है जब हमने कंपैरिजन करना है तो किसी चीज़ की बेस पे कंपैरिजन कर रहे होंगे, तो analysis of algorithm में हम वो कंपैरिजन करते हैं टाइम और स्पेस की बेस पे, यानी हम टाइम कम्प्लेक्सिटी और स्पेस कम्प्लेक्सिटी की बेस के ऊपर वो वाला एनालिसिस कर रहे होते हैं। अब जिस तरह आपको पता है कि अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सॉर्टिंग एल्गोरिदम की, तो आपको पता है हमारे पास क्विक सॉर्ट है, मर्ज सॉर्ट भी है, हीप सॉर्ट है, insertion sort, bubble sort, radix sort और भी इस तरह के कितने ही हमारे पास सॉर्ट हैं, यानी सॉर्टिंग एल्गोरिदम्स हैं। अब काम तो सब सॉर्टिंग का कर रहे हैं, तो फिर हम जब कंपैरिजन करेंगे हमें इस कंपैरिजन से पता लगेगा कि इसमें से जब इन दो में इनमें से किसी दो को कंपेयर करवाएंगे तो हमें पता लगेगा कि किसकी टाइम कंप्लेक्सिटी ज़्यादा है, किसकी कम है और स्पेस कंप्लेक्सिटी इनकी क्या है। तो इसलिए फिर हम इसका जो एनालिसिस करते हैं, analysis of algorithm के अंदर वो टाइम और स्पेस की बेस पे कर रहे होते हैं। एनालिसिस को परफॉर्म करने के लिए हमारे पास टू वेज हैं, यानी हम दो तरीकों से एनालिसिस कर सकते हैं। First one is priori and second one is posterior. ये दो मेथड है हमारे पास। एक को हम कह सकते हैं प्रियोरर, यानी कि पहले वाला मेथड जो किसी चीज़ को जो किसी एल्गोरिदम की एग्जीक्यूशन से पहले हम किसी तरह से एनालिसिस करें और posterior एल्गोरिदम की एग्जीक्यूशन के बाद करें। यहाँ पे इसको डिफाइन भी किया गया कि priori analysis क्या है, before the execution of algorithm, कि जो हम एल्गोरिदम को एग्जीक्यूट ना करें, रन किए बगैर ही उसका कुछ एनालिसिस करें। और जो posterior analysis है वो क्या है, analysis after the execution of algorithm, कि हम एल्गोरिदम को एग्जीक्यूट कर लें, एग्जीक्यूट करने के बाद उसका जो एनालिसिस करेंगे उसको कहेंगे posterior analysis है वो। तो अब इसकी थोड़ी सी और डिटेल देखते हैं कि priori और posterior analysis क्या है और किस तरह से किया जाता है। कि priori analysis is hardware independent, कि ये हार्डवेयर पे डिपेंड नहीं कर रहा होता, लेकिन जो posterior analysis है वो हार्डवेयर के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। इससे क्या मुराद है, इस चीज को हम समझते हैं। आप ये एक देख रहे हैं कि आपके पास बॉक्स के अंदर एक कोड लिखा हुआ है।
अब हमें पता है कि ये जो एक कोड लिखा है, ये किसी भी लैंग्वेज में हो सकता है, यानी आप कह लें सी में हो गया, सी प्लस प्लस में हो गया, आप जावा में हो गया, पाइथन में हो गया, किसी भी लैंग्वेज में हो सकता है। अब हम इस कोड में इस डेप्थ में नहीं जाना चाह रहे हैं कि इसमें कोई एरर है या कौन सी लैंग्वेज में लिखा गया है, जो भी है ये कोई कोड है जो कि मशीन समझ सकती है, कोई कंपाइलर इसको रीड करेगा और हमें रिजल्ट देगा। आप देखें यहाँ पे हमारे पास लिखा हुआ है इंटीजर ए बी के कोई इंटीजर है, उसका ए बी है, हमने उनका सम करना है, कोई चीज़ सी आउट करवाई गई, यहाँ पे सी इन दो इंटीजर बताए गए और कहा गया सम करें, सी आउट करके एक रिजल्ट दें, वैल्यू रिटर्न करें। यानी बताने का मकसद है कि जब आप किसी कंप्यूटर में प्रोग्राम कर रहे होते हैं तो इस तरह से किसी ना किसी लैंग्वेज के अंदर उसको लिख रहे होते हैं। अब ये जो आपके सामने प्रोग्राम लिखा है ये दो इंटीजर को सम कर रहा है। अब देखें अगर मैं कहूं कि इसका आप टाइम कैलकुलेट करें, आप कहेंगे मैंने इसको अपनी मशीन के ऊपर रन किया, मशीन के ऊपर रन करने के बाद देखा मेरे पास जो आउटपुट थी यानी ये एग्जीक्यूट हुआ तकरीबन आप कह लें कि पॉइंट फोर सेकंड, मैंने लिख दिया पॉइंट फोर, पॉइंट फोर के साथ मैं एस डाल देता हूं कि पॉइंट फोर सेकंड, चलिए एस सी सी कर लेते हैं कि पॉइंट फोर सेकंड में हो गया। अब मैं कहता हूं कि आपने जिस मशीन पे रन किया उस पर पॉइंट फोर सेकंड लगे और आपके पास जो मशीन थी फॉर एग्जांपल वो I three था, प्रोसेसर उसका I three था, उसकी कह लें कि टू जी बी उसकी रैम थी। मैंने यही वाला जब प्रोग्राम चलाया, मैंने आई फाइव प्रोसेसर पे चलाया जिसकी रैम भी काफ़ी ज़्यादा थी। मैं कहता हूं कि जब मैंने इस प्रोग्राम को चलाया तो मुझे तो तकरीबन इस पर लग गए पॉइंट थ्री सेकेंड, मैंने तो ये पॉइंट थ्री सेकेंड में एग्जीक्यूट हो गया मेरे पास, कि आपके पास आपने कहा था पॉइंट फोर में हुआ है, मैंने कहा पॉइंट थ्री सेकेंड में हुआ है ये। उसके बाद इसको किसी और मशीन के ऊपर रन किया गया जो कह लें कि आई सेवन प्रोसेसर था और उसकी हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन बहुत अच्छी थी, रैम भी बहुत अच्छी थी, उस मशीन के ऊपर रन किया तो आप कह लें कि उसके ऊपर टाइम आ गया पॉइंट टू सेकेंड। उसके बाद मैं कहता हूं कि आपने कोई हमें से कहता है कि जी मैंने इस वाले प्रोग्राम को रन किया, मेरे पास सुपर कंप्यूटर था जिसके ऊपर मैंने रन किया और उसके ऊपर जो टाइम था वो तो तकरीबन पॉइंट जीरो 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 यानी point three time zero one second आ रहा था मेरे पास। तो अब आप देखें कि ये जो हम कह रहे हैं posterior analysis है, ये एनालिसिस तो होगा जब प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो जाएगा, यानी किसी पे पॉइंट फोर सेकंड लग रहा है, किसी पे point three second, point two या point zero zero one second time लग रहा है। तो इसका मतलब है कि जो posterior analysis है वो तो हमारे हार्डवेयर के ऊपर डिपेंड करेगा। हमारी मशीन या हमारा हार्डवेयर जितना पुराना होगा उतना ज्यादा टाइम लगेगा उसको रन होने में, एग्जीक्यूट होने में। जितना वो नया और लेटेस्ट किस्म का होगा, जितनी उसकी स्पेसिफिकेशन हाई होंगी, उतना ही हमारे पास आप कह लें कि कम टाइम लगेगा। तो इसलिए हम कहते हैं कि जो posterior analysis है ये तो है हार्डवेयर डिपेंडेंट, तो ये हार्डवेयर डिपेंडेंट से ये मुराद है। अब जो हमने कहा कि priori analysis जो है, जो प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने से पहले करते हैं वो हार्डवेयर इंडिपेंडेंट है, यानी वो हार्डवेयर पे डिपेंड नहीं करता। किस तरह से नहीं करता, आइए उसको भी देखते हैं। अब देखें ये मेरे पास आप समझ लें एक एल्गोरिदम लिखा है, अब बिल्कुल ले मैन समरी के अंदर एल्गोरिदम लिखा गया। ले मैन से मुराद कि ऐसा जो कि हर कोई समझ जाएगा, कोई हमने टेक्निकलिटीज इतनी ऐड नहीं की, सिर्फ आपको समझाने के लिए कि ये एक प्रोग्राम था जो दो नंबर का सम कर रहा था, यानी टू नंबर्स थे उनका सम कर रहा था।
अब देखें इसका मैं एक एल्गोरिदम लिखता हूं। हमने कहा ना कि एल्गोरिदम एक स्टेप्स होते हैं, फाइनाइट स्टेप होते हैं जो कि किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे होते हैं। अब देखें फोर स्टेप्स हैं। फोर स्टेप में क्या हो रहा है, पहले स्टेप में कहा कि रीड ए, कि किसी इंस्ट्रक्शन को रीड करे, फिर लिखा रीड बी, कि बी को रीड करे, थर्ड स्टेप में हमने उसको कहा सम कर दे, ए प्लस बी का सम कर दे और प्रिंट सम हमारे सामने वो वाला सम ले आए। हमने एग्जीक्यूट नहीं इसको किया, हमने यहां से सिर्फ पढ़ा कि ये ये इंस्ट्रक्शन परफॉर्म होंगी। अब जो priori analysis है इसमें हम देखते हैं कि कितनी बार ये यानी जो फंक्शन है इसके अंदर जो भी हमने फंक्शन लिखे हुए हैं कि सम का फंक्शन या रीड होना है, उसने प्रिंट होना है, ये अपने आप को कितनी दफा कॉल करता है या इंस्ट्रक्शंस कितनी बार एग्जीक्यूट होंगी, यानी ये जो इंस्ट्रक्शन है ये कितनी बार एग्जीक्यूट होंगी हमारे रिजल्ट तक पहुंचने के लिए, यानी आप कह लें हम इसमें नंबर ऑफ आइटरेशन देख रहे होते हैं। अब आप अगर देखें हम इसकी आइटरेशन देखें या आप इसमें कह लें कि कितनी दफा इंस्ट्रक्शन चलेंगी। अब जो ये स्टेप वन है रीड ए, कोई ए पे वैल्यू उसने रीड करना है, यानी ये वन टाइम ही इधर आएगी हमारी मशीन, एक दफा उसको रीड कर लेगी, दोबारा क्या होगा रीड बी, एक दफा इस भी इंस्ट्रक्शन को रीड करेगी, उसने बी कर लिया। फिर स्टेप थ्री पे आया, उसने कहा sum A plus B, one time ही ये भी होगा ना कि ए और बी को रीड कर लिया, उसका उसने सम कर दिया, वन टाइम ये होगा, फिर वो प्रिंट कर देगा। ये वाली इंस्ट्रक्शन कितनी दफा चलेगी, एक दफा, यानी टोटल ये कितनी इंस्ट्रक्शंस चली या आइटरेशन कितनी हुई इसमें फोर। लेकिन इस फोर के साथ आपने याद रखना है कोई भी सेकंड या मिली सेकंड इस तरह की चीज आपने ऐड नहीं करनी, यानी इसकी आइटरेशन फोर होंगी या इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो इस तरह से फोर टाइम चलेंगी। लेकिन हमने इसको मेजर कैसे करना है priori analysis के अंदर, हमने बेसिकली इसको मेजर करना है एसिम्प्टोटिक नोटेशंस की मदद से। एसिम्प्टोटिक नोटेशन होती क्या है, जिसका हमने अपने स्टार्ट वाले लेक्चर में जिक्र किया था, कुछ बिग ओ होगा, बिग थीटा होगा, बिग ओमेगा होगा, स्मॉल ओ होगा, स्मॉल ओमेगा होगा, हमने इसको उस फॉर्म के अंदर मेजर करना है। तो इसलिए ये जो आपके सामने फोर है ना, इसके साथ आपने सेकंड या मिली सेकंड अभी कोई चीज ऐड नहीं करनी। हमने सिर्फ ये देखा, नंबर ऑफ आइटरेशन देखी कि ये स्टेप वन टाइम परफॉर्म होगा, ये भी वन टाइम, ये भी वन टाइम, ये भी वन टाइम, टोटल फोर टाइम ये स्टेप परफॉर्म होंगे। देखें फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं हमारे पास अगर कोई फैक्टोरियल होता, मैंने ये एफ लिख दिया, एफ ए सी फैक्टोरियल होता। अब फैक्टोरियल फॉर एग्जांपल फैक्टोरियल हम कहते हैं फाइव का फैक्टोरियल, आपको पता था अब फाइव का फैक्टोरियल है, ये तो वन टाइम रन नहीं होगा, ये तो इसी तरह होगा ना, पहले सबसे पहले यानी यहां पे अगर मैं लिख दूं पहले फाइव होगा, फिर फोर होगा, फिर थ्री होगा, टू होगा और वन होगा। यानी ये वाली अगर इस तरह की इंस्ट्रक्शन है ये तो n minus one time execute हो रही होगी। अब ये तो वन टाइम था ना, अगर ऐसा फैक्टोरियल होता हमने एन माइनस वन लिखना था। तो इस तरह से इसको हम बोलते हैं कि ये priori analysis है कि उसको एग्जीक्यूट किए बगैर हम एल्गोरिदम को देख के उसकी बेस पे एनालिसिस कर रहे होते हैं। तो हम यहां पे ये बात कह सकते हैं कि जो posterior analysis है इसके अंदर हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू आएगी, जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है कि पॉइंट फोर सेकंड में कंप्लीट हुआ, पॉइंट थ्री में या पॉइंट टू में, तो ये एक एग्जैक्ट वैल्यू आ जाती है हमारे पास। लेकिन जो हमारे पास priori analysis है, जब हम कर रहे होंगे, यानी किसी एल्गोरिदम को देख के उसका जो एनालिसिस कर रहे होंगे उसकी एग्जीक्यूशन से पहले, उसके अंदर हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आएगी बल्कि हमारे पास अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगी। तो हमारा ये जो कोर्स है design and analysis of algorithm का, हम बेसिकली ये जो हमारे पास priori analysis है यानी एग्जीक्यूट करने से पहले का एनालिसिस, हम पूरा इसके ऊपर डिपेंड करेंगे इस कोर्स के अंदर। यानी हम ये सारे का सारा एनालिसिस जो किया करेंगे, हम उसमें नंबर ऑफ आइटरेशंस को फाइंड करेंगे, फाइंड करके उसको एसिम्प्टोटिक नोटेशन से रिप्रेजेंट करेंगे। यानी अगर हमारे पास ये आ गया फोर, हम इसका बेस्ट केस और वर्स्ट केस निकालेंगे, इसको इस तरह से हम करेंगे। रीजन क्या है, अब आपके जहन में आ रहा होगा कि ये posterior analysis भी तो है, ये करना आसान है, हम इस पे क्यों नहीं डिपेंड कर जाते। या बेसिकली ये जो हमने कहा ना कि हम इस पे इसलिए नहीं एनालिसिस कर रहे होते क्योंकि हमारे पास अगर हम posterior analysis की बेस पे रिजल्ट लेंगे तो वो यूनिफॉर्म वैल्यू नहीं आएगी। यूनिफॉर्म जिस तरह आपने देखा ना कि यहां पे एक केस में पॉइंट फोर आ रहा था, एक केस में पॉइंट थ्री आ रहा था, पॉइंट टू आ रहा था, तो इसका मतलब है कि हर दफा तो वो टाइम चेंज होता जाएगा, हम एक फाइनल रिजल्ट पे नहीं पहुंच सकेंगे कि हमारा अगर कंप्यूटर स्लो है, फॉर एग्जांपल कोई I three use कर रहे हैं या पेंटियम मॉडल का अभी तक यूज कर रहे हैं, उसके ऊपर और टाइम आ रहा होगा, हम किसी सुपर कंप्यूटर की तरफ चले जाते हैं उसके ऊपर और टाइम आ रहा होगा, तो ये तो सारे का सारा हार्डवेयर के ऊपर डिपेंड कर रहा होगा, इसलिए हम कोई फाइनल रिजल्ट की तरफ नहीं पहुंच पाएंगे। इस वजह से हम जो posterior analysis है इसके ऊपर इस कोर्स के अंदर फोकस नहीं करते, हम priori analysis के ऊपर फोकस करते हैं। यानी हम एक एल्गोरिदम लेंगे, उसमें देखेंगे कि उसकी कितनी आइटरेशंस हो रही हैं, आइटरेशन से मुराद के वो कितनी टाइम वो जो स्टेप्स हैं वो परफॉर्म हो रहे हैं, फिर उसकी बेस पे हमारे पास जो वैल्यू आएगी हम उनको एसिम्प्टोटिक नोटेशन से रिप्रेजेंट करेंगे। एसिम्प्टोटिक नोटेशन होती क्या है ये हम अपने आने वाले लेक्चर में देखेंगे। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको जो आज का लेक्चर है इसमें समझ आ गई होगी कि analysis of algorithm से हमारा मुराद क्या है और हम किस तरह से एनालिसिस कर सकते हैं, और हम priori analysis जो है यानी उसको एग्जीक्यूट होने से पहले, एग्जीक्यूशन से पहले वाला जो एनालिसिस है उसके ऊपर ज्यादा डिपेंड कर रहे होते हैं इस एनालिसिस के अंदर, क्योंकि उसके अंदर हमारे पास एक यूनिफॉर्म वैल्यू आ रही होती है। यूनिफॉर्म से मुराद कि अगर अब आप देखें ना, वहां तो मशीन पे डिपेंड कर रहा था, लेकिन ये वाला जो केस है, ये वाली इंस्ट्रक्शन जिस भी एल्गोरिदम में आएगी, कोई भी मशीन होगी, एक टाइम ही वो रीड करेगा इसको, इसको भी वन टाइम ही इसको रीड करना पड़ेगा। तो इसलिए ये हार्डवेयर इंडिपेंडेंट है, इस वजह से हम इसके ऊपर डिपेंड कर रहे होते हैं ताकि हमारे रिजल्ट कुछ बेहतर आए, हमारे पास यूनिफॉर्म रिजल्ट आए। तो स्टूडेंट्स अगर आज के लेक्चर में आपको कोई क्यूरी, कोई कंफ्यूजन हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, मैं एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई करूंगा। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन भी मिल सके। Thank you.